खमा घणी आप सभी को Mharo Rajasthan पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज LDC का पेपर था, I hope आप सबका पेपर बहुत अच्छा गया होगा। राजस्थान जीके के आंसर्स हम यहाँ पे एक बार देख लेते हैं, कौन-कौन से आंसर्स बनेंगे। आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपके कितने सवाल सही हुए, कितने सवाल गलत हुए, ज़रूर मेंशन कीजिएगा अपना स्कोर। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अपनी तरफ से मैं आपको बेस्ट आंसर जो करेक्ट है चेक करके ही बता रही हूँ, फिर भी कुछ आगे पीछे हो तो आप लोग कॉमेंट्स में बता सकते हैं। ठीक है, वर्तमान में भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? 101वां प्रश्न है ये। तो आप क्वेश्चन आंसर मैच कीजिएगा, सीरीज सबके पेपर में अलग-अलग मिलने ही वाली है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान। ठीक है, चंबल की सहायक नदी कौन सी है? बड़ा आसान क्वेश्चन है, बनास, लूनी, जवाई, माही। मैं यहाँ पे सिर्फ आपको आंसर्स बता रही हूँ, तो इसका आंसर हो जाएगा बनास नदी। चंबल की सहायक नदी कौन सी है? बनास नदी। उसके बाद बांध और जिले दिए गए हैं, हमें मैच करना है। तो इसरदा बांध होगा सवाई माधोपुर में, पिचियक जोधपुर में, सई बांध उदयपुर में, छापरवाड़ा जयपुर के अंदर। अगर आपको सिर्फ एक भी डैम आता है तब भी ये आंसर आ रहा है। पिचियक अगर जोधपुर में आप करके आ रहे हो तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, ग, क, घ और ख इसका आंसर हो जाएगा। 104 क्वेश्चन है, जयसिंह को मिर्जा राजा की उपाधि किसने दी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि शाहजहां। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शाहजहां। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कहाँ की राज्यपाल रह चुकी हैं? बिहार, झारखंड, उड़ीसा, राजस्थान। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, यानी कि झारखंड। ठीक है, वर्टिसोल मृदा मुख्यतः कौन से जिला समूह में पाई जाती है? वर्टिसोल का मतलब है ब्लैक सोइल, काली मृदा की बात हो रही है, तो हाड़ौती रीजन में मिलती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, यानी कि कोटा बूंदी। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो ये ट्रिकी क्वेश्चन इन्होंने दे दिया है। अगर कोई बच्चा पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ेगा तो वो जैसलमेर पे टिक करके आएगा और आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि ये पूरे भारत के अंदर सबसे बड़ा जिला पूछ रहे हैं। तो जैसलमेर, बाड़मेर, कच्छ और लेह में से सबसे बड़ा जो जिला है वो कच्छ जिला आएगा गुजरात का। तो 107 प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3, यानी कि कच्छ। तो ये एक ट्रिकी क्वेश्चन हो सकता है, बताइएगा ये क्वेश्चन किस कौन सही करके आया है, कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जनवरी 2023 में पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन था? तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर 3, यानी कि शाहबाज शरीफ। ठीक है, भारतवर्ष में किस खनिज की 90% से ज्यादा आपूर्ति राजस्थान से होती है? चांदी, तांबा, जिप्सम या फिर लोहा। तो इसका आंसर जो आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर 1, चांदी इसमें आंसर आएगा, जिप्सम नहीं आएगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1 चांदी। ठीक है, पीतल और पाथल किस कवि की रचना है? तो बड़ा आसान प्रश्न है, इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि कन्हैया लाल सेठिया। ठीक है, दस्तावेजों को डिजिटल फॉर्म में रखने के लिए भारत सरकार की जो ऐप है उसका नाम क्या है? इसका आंसर होगा 111 प्रश्न ऑप्शन नंबर थ्री डिजी लॉकर। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री डिजी लॉकर। ठीक है, 112 प्रश्न, कौन सा नृत्य राजस्थान से संबंधित नहीं है? कालबेलिया, गैर, घूमर, ये तीनों ही राजस्थान से संबंधित है। ऑप्शन नंबर चार झूमर जो है ये राजस्थान से संबंधित नहीं है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार झूमर। सलादीपुरा सीकर में कौन से खनिज का उत्खनन किया जाता है? पायराइट्स, बेराइट्स, फेल्सपार, लोह अयस्क। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पायराइट्स। ठीक है, सलादीपुरा सीकर पायराइट्स। राजस्थान की कार्यपालिका के मुखिया कौन है? तो कौन होते हैं, अगर आपको ये जनरली पता है राजस्थान पॉलिटी में तो इसका भी आंसर दे पाएंगे। तो इसका आंसर आएगा option number three Kalraj Mishra. Head of executive कौन होते हैं? गवर्नर होते हैं, तो ये आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका आंसर आएगा कलराज मिश्र। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें अशोक गहलोत भी करके आए होंगे मुख्यमंत्री। ठीक है, तो स्टेट के अंदर हेड ऑफ एग्जीक्यूटिव कार्यपालिका कौन होते हैं? राज्यपाल। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री कलराज मिश्र। ठीक है, खड़ताल क्या है? नृत्य, राग, वाद्य यंत्र या फिर तालाब। तो ये क्या है? वाद्य यंत्र है। आप बताइएगा कौन सी श्रेणी में ये आता है? सुषिर वाद्य यंत्र में आएगा, अवनद्य वाद्य यंत्र में आएगा, घन वाद्य यंत्र में आएगा, ये कौन सी श्रेणी के अंदर आएगा? ठीक है, तो बताइएगा। राजस्थान राज्य खान एवं खनिज लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष की गई? 116। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो 1974 में की गई। अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहां पर है? हरारे, हेग, वॉशिंगटन, लंदन। तो ये हेग नीदरलैंड के अंदर है। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर हो जाएगा, हेग इसका आंसर आएगा 117 का दो। ठीक है, बूंदी के प्रसिद्ध किले तारागढ़ का निर्माण किसने करवाया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री बर सिंह हाड़ा के द्वारा करवाया गया। ऑप्शन नंबर थ्री बर सिंह हाड़ा। हाल ही में स्मारक घोषित मानगढ़ धाम का संबंध कौन से जिले से है? डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर या फिर पाली। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो बांसवाड़ा से संबंधित है। मानगढ़ धाम किससे? बांसवाड़ा से संबंधित है। अंडर 19 महिला T twenty cricket world cup 2023 के विजेता भारतीय टीम की कप्तान कौन है? तो इसका आंसर होगा 120वें का ऑप्शन नंबर दो शेफाली वर्मा। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो शेफाली वर्मा। पृथ्वीराज चौहान की पत्नी का नाम क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा 121वें का आंसर नंबर दो संयोगिता। ठीक है, ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा आठ जिलों से मिलती है? राजस्थान के पूछे गए हैं, पाली, अजमेर, टोंक या फिर कोटा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक पाली की सीमा आठ जिलों से लगती है। ठीक है, ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की मृत्यु के बाद उनका उत्तराधिकारी किसको घोषित किया गया था? चार्ल्स तृतीय, ऋषि सुनक, लिज ट्रस या फिर चार्ल्स द्वितीय। तो ऋषि सुनक तो नहीं ही होगा इसमें, ठीक है, चार्ल्स द्वितीय या तृतीय में आएंगे तो इसका मैं एक बार करेक्ट चेक करके आपको कमेंट सेक्शन में आंसर बता दूंगी, ठीक है। 124वें का रणकपुर जैन मंदिर किसने बनवाया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, धन्ना शाह के द्वारा बनवाया गया था, ठीक है। सवाई मानसिंह अभ्यारण्य कौन से जिले में स्थित है? 125 क्वेश्चन, तो इसका आंसर जयपुर नहीं आएगा, सवाई माधोपुर आएगा। 125वें का आंसर होगा option number 3 Sawai Madhopur. R R R के गाने नाटू नाटू को कौन सा प्रतिष्ठित पुरस्कार दिया गया है? तो ये क्वेश्चन मतलब ये बताता है एक आधा क्वेश्चन वो बिल्कुल एक हफ्ता पहले वाला भी मतलब आपसे पूछ सकते हैं। तो इसका आंसर होगा option number D, golden globe award, ठीक है। कौन सा अवार्ड इसको दिया गया था? गोल्डन ग्लोब अवार्ड इसको मिला है और अभी हाल ही में इसे कौन सा मिला है? ऑस्कर प्राइज भी दिया गया है। तो 126वें का आंसर आएगा option number D, Naatu Naatu song ने काफी सारे अवार्ड्स जीते हैं, ठीक है। राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? 127वां, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 हीरालाल शास्त्री जी, ठीक है। अगर यहाँ पे पूछा जाता प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन है तो आंसर हो जाता ऑप्शन नंबर 2 टीकाराम पालीवाल। लेकिन अभी के लिए जब कुछ भी मेंशन ना हो उसका सीधा सीधा मतलब है सिंपल पहले मुख्यमंत्री पूछा है तो 127वें का आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 हीरालाल शास्त्री जी, ठीक है। 128वां, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य से संबंधित है? तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर 1 असम से संबंधित है, ठीक है, असम इसमें हो जाएगा। अच्छा ये ना थोड़े इसको मैं देखती हूँ अगर ये रोटेट हो जाता है, हो गया है, ठीक है, मुझे लगा रोटेट नहीं होगा। 129वां प्रश्न, किस राज्य की विधानसभा में देश का प्रथम डिजिटल संग्रहालय तैयार किया गया है? तो अपने राजस्थान, Mharo Rajasthan में, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 राजस्थान। दुधवाखरा किसान आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? संबंधित था उस टाइम पे रियासत राज्य था ना, इसलिए पूछा है। 130वें का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 बीकानेर से संबंधित है। गिरिडीह कोयला खनन क्षेत्र कहां पे पड़ता है? तो इसका आंसर होगा 131वें का ऑप्शन नंबर 2 झारखंड के अंदर आएगा गिरिडीह कोयला खनन खनन क्षेत्र। राजस्थान के किस स्थान से जियो की 5G सेवा स्टार्ट की गई? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2 नाथ द्वारा राजसमंद से शुरू किया गया है, ऑप्शन नंबर 2 नाथ द्वारा। बनेश्वर का मेला कब लगता है? ऑप्शन नंबर 1 इसका आंसर होगा माघ की पूर्णिमा को लगता है, ठीक है। अच्छा अब मुझे इसे फिर से रोटेट करना पड़ेगा, एक मिनट दीजिएगा, ये मुझे ऐसा ही पीडीएफ अवेलेबल हुआ है। अरावली जिला कौन से राज्य में स्थित है? ये अरावली पर्वत श्रृंखला पूछे तो राजस्थान आएगा, अरावली जिला अगर पूछ रहे हैं तो गुजरात के अंदर है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुजरात में अरावली जिला पड़ता है। 134वें का ऑप्शन नंबर 1।
जनवरी 2023 में स्काउट गाइड राष्ट्रीय जम्बूरी का आयोजन कहाँ पे किया गया? ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है क्योंकि बहुत सालों के बाद राष्ट्रीय जम्बूरी अपने राजस्थान में हो रहा है। तो इसका आंसर है पाली के रोहट के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे लोकल स्थान ना देके आपसे अगले एग्जाम्स में जिला भी पूछ सकते हैं, तो पाली के रोहट के अंदर, ठीक है। एक सौ का सेकेंड आंसर हो जाएगा। कौन से क्षेत्र का विलय एकीकरण की प्रक्रिया में राजस्थान में नहीं हुआ? जोधपुर का हुआ, मत्स्य संघ का हुआ, मेवात सिरोही। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर तीन मेवात। मेवात का विलय हमने राजस्थान के पूरे एकीकरण के सातों चरणों में हम कहीं पर भी नहीं पढ़ते हैं। तो एक सौ छत्तीसवें का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। भारत में किस राज्य में रबड़ का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है? तो इसका आंसर होगा एक सौ सैंतीसवें का दो, यानी कि केरला, केरला के अंदर होता है। 2022 में किस हस्ती को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर चार, जनरल विपिन रावत जी को किया गया। एक सौ अड़तीसवें का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, जनरल विपिन रावत। अजमेर की प्रसिद्ध दरगाह किनसे संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर थ्री, ये सबको आता होगा, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जी से संबंधित है। जारवा जनजाति कहाँ पाई जाती है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर चार, अंडमान निकोबार में पाई जाती है। जरावा भी इसको हम बोल देते हैं, ठीक है। एक सौ चालीसवां। एक सौ इकतालीसवां, भारत के किस राज्य में सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कर्नाटका, ठीक है। आर्य समाज के द्वारा वैदिक यंत्रालय कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। इसका आंसर आएगा एक सौ बयालीसवें का ऑप्शन नंबर दो, अजमेर के अंदर स्थापित किया गया था, ठीक है। एक सौ तिरतालीसवां, पाक स्ट्रेट यानी कि पाक जलद मरु मध्य कौन से दो देशों के बीच में स्थित है? तो पाक स्ट्रेट कहां पर है? भारत और श्रीलंका के बीच में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। पंडित शिव कुमार शर्मा जिनका मई 2022 में निधन हो गया, कौन से वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो एक सौ चवालीसवें का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, संतूर से संबंधित है। किससे? संतूर से। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस मेले को आदिवासियों का कुंभ कहते हैं? बनेश्वर मेले को, ठीक है। तो बनेश्वर पे दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, बनेश्वर मेला कब लगता है और आदिवासियों का कुंभ। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, बनेश्वर मेला बोलते हैं डूंगरपुर के अंदर जो कि लगता है। भारत में सबसे पहले सूर्यास्त कहां पर होता है? तो जहां सूर्योदय होता है वहीं सूर्यास्त होगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अग्निपथ स्कीम किस चीज से संबंधित है? तो काफी फेमस न्यूज में रहा था। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, सेना में भर्ती, अग्निवीरों की भर्ती की जाती है तो उससे संबंधित है अग्निपथ स्कीम। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, ठीक है।
सब ही गड़ा सिरोमणि अति ही ऊंचो जान, अनड़ पहाड़ा ऊपरे जबड़ो गढ़ जोधान। तो ये उक्ति कौन से किले के बारे में प्रसिद्ध है? तो यहाँ पे जोधान दे दिया, उसी से आंसर आ गया, मतलब कि जोधपुर के अंदर होगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका आंसर हो जाएगा। मेहरानगढ़ के किले के बारे में पूछ रहे हैं, ये लाइनें किसके लिए है? मेहरानगढ़ के किले के बारे में जानी जाती हैं, बोली जाती हैं, ठीक है। तो एक सौ अड़तालीसवें का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। भारत किस देश के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा साझा करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, बांग्लादेश के साथ। किसके साथ करता है? बांग्लादेश के साथ। भारत का प्रथम 24/7 सौर ऊर्जा ग्राम किसे घोषित किया गया है? तो ये भी बड़ा न्यूज में था, प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका मतलब लॉन्च किया था। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर एक, मोढेरा गुजरात। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, मोढेरा गुजरात, ठीक है। और वो चार्ल्स वाला क्वेश्चन मैं देख के आपको बताती हूँ, सेकंड और थर्ड में से उसमें आंसर क्या आएगा, ठीक है। तो ये आपका सेशन था, बताइएगा आप ldc के पेपर में कितने क्वेश्चन सही हुए, कितने आपके गलत हुए हैं, राजस्थान जीके का भी, और अपना टोटल स्कोर भी बताइएगा ताकि हम एक एस्टिमेट पर पहुंच सके कि कट ऑफ कहाँ पे जा सकती है, ठीक है। तो सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। Mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी, इसी लक्ष्य के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम।